बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ front open frill Abaya. तो इस Abaya को मैंने यहाँ पे प्लेन थिक जॉर्जेट fabric में बनाया है और इसके लिए मैंने नॉर्मल फैब्रिक लिया है जो कि हम ड्रेसेस के लिए यूज़ करते हैं और मैंने सिर्फ चार मीटर ही फैब्रिक में इस Abaya को तैयार किया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बहुत ज़्यादा जो है वो घेरा इसमें नहीं बनाया है। मैंने जो इसके अंदर प्लेट्स वगैरह डाली है वो बहुत ही कम है क्योंकि मैंने यहाँ पे बहुत ही कम फैब्रिक यूज़ किया है। और साथ में मैंने यहाँ पे नॉर्मल छोटी वाली जो प्रेस बटन होती है वो यूज़ की है। आप इसकी जगह पे बड़ी वाली बटन भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसकी स्टिचिंग से पहले मैं यहाँ पे आपको इसकी जो है वो ड्राफ्टिंग बताऊँगी। तो यहाँ पे मैंने ड्रॉ कर लिया है, ये प्लेटेड है नीचे का और सामने की तरफ जो हम पट्टी लगाने वाले हैं यहाँ पे मैं उसकी मार्किंग कर रही हूँ। अलग से हम यहाँ पे जो है फ्रंट ऊपर बना रहे हैं तो यहाँ पे हम चौड़ी सी पट्टी लगाएंगे जिसमें हम नेक के साथ में जो है सेम हमारी ये पट्टी रहेगी और सेम ये हम हमारी स्लीव्स की जो है उसकी लंबाई बढ़ाने के लिए भी यूज़ करेंगे। तो हमें जो है इस तरीके से हमारा Abaya जो है वो रेडी करना है। तो पहले आप पेपर पे सीख लीजिए किस तरीके से हमें Abaya की कटिंग करनी है। पहले मैं आपको मेजरमेंट बता देती हूँ। हमें जो है पहले फुल लेंथ ले लेनी है हमारे Abaya की, जो भी लेंथ है मैंने यहाँ पे फिफ्टी फोर लेंथ रखी है, तो आप अपने हिसाब से लेंथ रख सकते हैं। उसके बाद Abaya को हमें दो हिस्सों में डिवाइड करना है, यानी एक हमारा ऊपर वाला हिस्सा हो जाएगा, दूसरा हमारा नीचे का। ऊपर का जो पार्ट रहेगा वो हम थर्टी टू इंच रखेंगे और नीचे वाला हम ट्वेंटी टू इंच रखेंगे। लेकिन इसमें भी हमें जो है और एक्स्ट्रा ऐड करना होगा क्योंकि यहाँ पे जो हम ऊपर वाला रखेंगे हिस्सा वो हमारा थर्टी टू है, लेकिन एक इंच हम एक्स्ट्रा ले लेंगे। आप चाहें तो दो इंच भी रख सकते हैं क्योंकि नीचे फोल्डिंग के लिए भी हमें कपड़े की ज़रूरत होगी। तो जब हम कटिंग करेंगे उसमें एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। सेम ऐसे ही हम नीचे वाले हिस्से में भी दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि हमें नीचे से भी फोल्डिंग के लिए चाहिए और ऊपर से भी फोल्डिंग के लिए चाहिए, तो इसलिए हम ट्वेंटी फोर इंच इसमें लेंगे जब हम कपड़े की कटिंग करेंगे तो। और जो इसकी चौड़ाई रहेगी वो आपको जितनी प्लेट्स वगैरह बनाना है उस हिसाब से आपको जो है इसमें कपड़े को ज़्यादा ही रखना है। तो यहाँ पर जो है आपको कपड़े का मेजरमेंट जो है वो सही से लेना होगा। तो ऐसे ही जो है ऊपर वाले पार्ट में भी आपको दो इंच या फिर आप जो है वो थोड़ा ज़्यादा भी कपड़ा ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे थर्टी टू है तो आप थर्टी फोर भी ले सकते हैं। और उसके बाद हमें जो है जब हम कटिंग करेंगे हमारे कपड़े की तो आपको जो है एक्स्ट्रा कपड़ा लेके कटिंग करना होगा। स्लीव्स में भी हमें जो है टोटल ट्वेंटी फोर इंच की हमारी स्लीव्स रहेगी जिसमें हम ट्वेंटी टू इंच ऊपर रखेंगे और टू इंच जो है हम एक्स्ट्रा नीचे की तरफ फोल्ड करेंगे। तो इसमें भी हमें जो है एक्स्ट्रा कपड़ा लेना होगा। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा शोल्डर रहेगा वो भी हम दो इंच एक्स्ट्रा रखेंगे और नेक हम बीच में यहाँ पे थ्री इंच की ही विद जो है रखेंगे और फ्रंट नेक जो है वो हम सेवन पॉइंट फाइव इंच रखेंगे। तो मैं आपको जब फैब्रिक कट करेंगे तो उसमें मैं आपको अच्छी तरह से बता दूंगी किस तरह से हमें मेजरमेंट रखना है और यहाँ पे हम दूर दूर एक एक बटन लगा देंगे। तो चलिए सबसे पहले हम पेपर पे जो है इसकी कटिंग सीख लेते हैं। तो आपको जो है फैब्रिक को इस तरह रखना है, यानी डबल आपको कर लेना है पहले, उसके बाद आप फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद में आपको जो है लेंथ लेनी है, यानी ऊपर वाली लेंथ जो है मैंने बताया आपको ये यहाँ से यहाँ तक ये जो हम लेंथ ले रहे हैं वो हम 32 में 2 इंच ऐड करके लेंगे, यानी 34 लेंगे। अगर फैब्रिक कम है तो आप 33 भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे 33 ही लूँगी क्योंकि आ, मैं जिस फैब्रिक में बनाने वाली हूँ वो मेरे पास कम है, तो मुझे उसमें ही एडजस्ट करना है। तो एक्स्ट्रा फैब्रिक हम निकाल देंगे। पहले हमें जितनी लंबाई रखनी है ऊपर पार्ट की हम इस तरह से कटिंग कर लेंगे। ऊपर हम यहाँ पे नेक के लिए 3 इंच रखेंगे, उसके बाद हम शोल्डर यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे। नॉर्मली हमारा जो शोल्डर है वो 7 है, लेकिन हम इसके अंदर 2 इंच एक्स्ट्रा करके 9 इंच रखेंगे। और सेम इसी तरह से हमारा जो यहाँ पे चेस्ट वाला पार्ट रहेगा, यहाँ पर भी हमें जो है 4 इंच जो है वो एक्स्ट्रा लेना है। यानी अगर आपकी जो ये चौड़ाई है 18 इंच यहाँ से यहाँ तक आती है तो इसमें आपको 4 इंच ऐड करना है, क्योंकि Abaya जो है हम यहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा लूज़ वाला बना रहे हैं। अगर आपको फिटिंग रखना है तो आप इससे 2 इंच और कम कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा फिटिंग हम नहीं दे सकते Abaya में। तो यहाँ पे हम 4 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। इसके बाद में हम यहाँ पे आर्म होल के लिए गोलाई दे देंगे, देखिए इस तरीके से। और फिर यहाँ पे हमें जो है वो शोल्डर डाउन करना है, तो हाफ इंच हम यहाँ पे डाउन करेंगे। और उसके बाद हमें जो है यहाँ पे नेक ले लेना है, तो नेक के लिए हम यहाँ पे 7 इंच रखेंगे। आप चाहें तो 7.5 इंच भी रख सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे क्रॉस कर देंगे। जब हम कटिंग करेंगे सिर्फ फ्रंट की हम इस तरह से कटिंग करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा शेप भी दे सकते हैं, हल्का सा राउंड। उसके बाद में सामने वाला हिस्सा वो हम कट कर देंगे। और यहाँ पे जो है हमें वेस्ट और हिप का मार्किंग बिल्कुल नहीं करना है। मैं आपको सिर्फ बताने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा मार्क करके दिखा रही हूँ। और यहाँ पे हमें क्या करना है, जो हमारी हिप लाइन रहेगी उसके बाद से हम 6 से 7 इंच तक नीचे की तरफ आ जाएंगे। और अगर आपको ऐसे नहीं करना है तो डायरेक्ट जो मैंने 32 इंच लिया है उतना ही लेके हम यहाँ पे जो है हमारा ऊपर वाला जो चेस्ट वाला हिस्सा रहेगा वहाँ से डायरेक्ट हम जॉइंट कर देंगे। और नीचे का जो घेरा रहेगा जहाँ से जहाँ पे हमने जॉइंट किया है वो हम जो है वो 17 इंच रखेंगे, या वो गुलाई भी आपके ऊपर है, आप चाहें तो कम या ज़्यादा भी अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो इतना करने के बाद में हम जो है कट कर देंगे। तो फैब्रिक को भी हमें इसी तरीके से कट कर लेना है। तो पहले हम ऊपर के पार्ट की कटिंग देखिए इस तरीके से कर लेंगे। हमने यहाँ पे बिल्कुल भी शेप नहीं दिया, लेकिन अगर आपको शेप देना है तो आप दे सकते हैं। इतना करने के बाद में हम दोनों पीस अलग कर देंगे। तो बैक वाली पीस हम निकाल देंगे पहले, क्योंकि हमें इसके अंदर बिल्कुल भी नेक कटिंग नहीं करनी है। इसके बाद यहाँ पे हम फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे। तो ये भी लंबाई आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। क्रॉस कट करेंगे, फिर हम बीच में से इसे इस तरीके से अलग कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे ऊपर के पार्ट की कटिंग हो गई है। सेम फैब्रिक में भी हमें इसी तरह से कट कर लेना है। इसके बाद में हमें जो है स्लीव्स की कटिंग करनी है, उसके लिए हम डबल फैब्रिक लेंगे। और जो हमारा यहाँ पे आर्म होल है सेम उसी तरह हम रख के निशान लगा लेंगे। और जितनी इसमें ये चौड़ाई रहेगी हमारे आर्म होल की, सेम उसी तरीके से हम सामने की तरफ भी रखेंगे। यानी हमें यहाँ पे बिल्कुल भी शेप नहीं देना है, सीधा करेंगे और इसकी हम कटिंग कर लेंगे। और लेंथ मैंने यहाँ पे 22 इंच ही रखी है। इसमें हम 2 इंच की आगे पट्टी लगा देंगे, जिससे हमारी जो लेंथ है वो 24 इंच हो जाएगी। तो आपको यहाँ पे 4.5 इंच की जितनी चौड़ी पट्टी कट कर लेनी है। उसके बाद इसे हाफ करेंगे। हाफ करने के बाद में हम इसे यहाँ पे जॉइंट करेंगे। देखिए इस तरीके से हमें पहले फोल्ड करना है।
उसके बाद में हमें स्लीव्स को यहाँ पे से अलग कर लेना है और सामने की तरफ हम इस पट्टी को इस तरीके से रखते हुए इस पर Silai लगाएंगे और इसे हम इस तरह टर्न करेंगे और फिर दोबारा से हमें ऊपर की तरफ यहाँ पे Silai लगानी होगी। और जो हम पट्टी यहाँ पे कट करेंगे 4.5 इंच चौड़ी, वो हमें लंबाई में ज़्यादा रखना है क्योंकि हम फ्रंट ओपन बना रहे हैं। तो पूरे Abaya की लंबाई जितनी रहती है उसके डबल से भी थोड़ी ज़्यादा हमें पट्टी लेनी है क्योंकि हम यहाँ पे गले में गोलाई से भी लगाने वाले हैं। तो यहाँ पे हमें जो है ये पट्टी थोड़ी सी लंबी कट करनी होगी। इसके बाद हम एक्स्ट्रा फैब्रिक लेंगे जो हमारे पास बचा हुआ रहेगा, जिसका हमें घेरा तैयार करना है। उसे हम पहले इस तरीके से दो हिस्से में डिवाइड करेंगे। लंबाई हमें जो है हमारी टोटल जो भी हमारी नीचे की फ्रिल की लंबाई रहेगी वो हम रखेंगे। तो हमारी जो लंबाई रहेगी उसमें हम दो इंच एक्स्ट्रा रखेंगे नीचे और ऊपर की तरफ के लिए, क्योंकि हमें दोनों तरफ से इस फैब्रिक को फोल्ड करना होगा, तो हमें थोड़ी सी लंबाई इसमें ज़्यादा रखनी होगी। उसके बाद में जो है हम यहाँ पे देखिए लास्ट में नीचे की तरफ फोल्ड करेंगे और ऊपर की तरफ भी हमें फोल्ड करना होगा। और हमें यहाँ पे फ्रंट के लिए अलग से दोबारा से इसे हाफ कट करना होगा और फिर इसके अंदर हम प्लेट्स डालेंगे। तो बैक के लिए पहले हम सीधा इसी तरीके से प्लेट डालेंगे। अगर आप जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा फैब्रिक लेंगे तो आपकी जो ये प्लेट्स है वो काफ़ी अच्छी आएगी। तो इस तरीके से आपको बराबर प्लेट्स लगाते हुए इसे प्रेस से बिठा लेना है। फिर जो फ्रंट पार्ट रहेगा उसे हम दो हिस्से में इस तरीके से डिवाइड करेंगे और दोनों हिस्से की जो है हम प्लेट्स अलग-अलग से बना के उसके बाद में हम अटैच करेंगे। तो ये जो प्लेट्स है वो आपको जो है कपड़ा ज़्यादा अगर लेंगे तो ज़्यादा अच्छी बनेगी। मैं जो है वो कम कपड़े में आज सिखाने वाली हूँ, तो इसलिए मैं जो है प्लेट्स थोड़ी सी बहुत छोटी-छोटी सी बनाने वाली हूँ। आपको देखने से समझ में आ जाएगा कि मैं यहाँ पे किस तरीके से प्लेट्स डाल रही हूँ। तो सिलने के बाद में ये इस तरीके से दिखाई देगा। तो अब हम इसकी स्टिचिंग जो है वो स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे जॉर्जेट का थिक फैब्रिक लिया है। ये नॉर्मली जो है ड्रेस मटेरियल है जो हम चार मीटर का यूज़ करते हैं ड्रेस बनाने के लिए, लेकिन मैं जो है इसका Abaya बना रही हूँ क्योंकि हम जो है इसे घर पे पहनने के लिए रेगुलर यूज़ के लिए बना रहे हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे ज़्यादा फैब्रिक नहीं लिया है। आप अगर जो है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो उस हिसाब से आप फैब्रिक को थोड़ा ज़्यादा लीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको फैब्रिक की विड्थ दिखा देती हूँ जो कि फोर्टी फाइव इंच है। आप अगर सिक्सटी विड्थ का फैब्रिक लेते हैं तो आपको जो है वो साढ़े चार पाँच मीटर में बहुत अच्छा Abaya बन के तैयार हो जाएगा। लेकिन अगर आप जो है कम विड्थ का जो है फैब्रिक ले रहे हैं तो आपको जो है कम से कम साढ़े पाँच से छः मीटर आपको फैब्रिक लेना होगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, फ्रंट जो हमारी लेंथ है उसके हिसाब से फैब्रिक को अलग कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे उस हिसाब से फैब्रिक कट कर लिया है। इसके बाद में यहाँ पे हम इसे सेपरेट करेंगे, यानी हमारा जो फ्रंट और बैक पार्ट होगा वो अलग-अलग होगा। इसे हम यहाँ से पहले अलग कर देते हैं। इसके बाद में हम जो है हमारा जो घेरा रहेगा हमारे Abaya का, उस हिसाब से हम यहाँ पे चौड़ाई लेंगे। तो मैं यहाँ पे एटीन इंच रख रही हूँ, इतना हम फोल्ड करेंगे। और फिर इसकी जो लेंथ है वो हम यहाँ पे थर्टी थ्री इंच रख रहे हैं, यानी थर्टी टू है, हमने एक इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया है नीचे फोल्डिंग के लिए।
और बैक पार्ट मैंने जो है ऊपर रखा है, फ्रंट के लिए मैंने हाफ इंच नीचे एक्स्ट्रा निकाल दिया है क्योंकि हमें Silai के लिए फैब्रिक की ज़रूरत होगी, इसलिए हाफ इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे फ्रंट ओपन के लिए। इसके बाद में हम यहाँ पे जो है इसकी मार्किंग करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे नेक की विड्थ ले लेंगे, थ्री इंच हम यहाँ पे मार्क करेंगे। उसके बाद में हमें यहाँ पे शोल्डर अपना कंप्लीट ले लेना है। तो टोटल जो हमारा शोल्डर वो सेवन इंच है, पर हम इसके अंदर दो इंच ऐड करें यानी नाइन इंच। तो नाइन इंच हम यहाँ पर भी इस तरीके से निशान लगा देंगे। उसके बाद में हम जो है यहाँ पे हमारे बस्ट की जो गुलाई रहेगी और उसमें हम फोर इंच ऐड करेंगे, तो यहाँ पे ट्वेल्व इंच हो जाएगा, एक इंच हम एक्स्ट्रा Silai के लिए रख देंगे। फिर हमने जो यहाँ पे मार्क किया नाइन इंच पे, इसका हाफ करेंगे फोर पॉइंट फाइव इंच, इसे हम गोलाई दे देंगे यहाँ पे। उसके बाद में हाफ इंच हम डाउन करेंगे शोल्डर के लिए। तो इस तरीके से हमने देखिए ऊपर मार्किंग कर दी है। इसके बाद में हमें जो है यहाँ पे वेस्ट और हिप का नाप नहीं लेना है, बस हम डायरेक्ट जो है नीचे राउंड जो हमने रखा है घेरे के लिए उतना रख लेंगे, यानी सेवनटीन इंच था, एक इंच हमने एक्स्ट्रा Silai के लिए छोड़ दिया साइड से, तो हमारा एटीन इंच हो गया। फिर डायरेक्ट हम यहाँ से जॉइंट कर देंगे क्रॉस में। तो इतना करने के बाद में जो है हमें जो है इसकी कटिंग कर लेनी है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसकी पहले कटिंग करके अलग कर लेते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पे फ्रंट और बैक पार्ट अलग करेंगे। तो इतना पहले हम साइड में कर देते हैं। पहले जो है हम स्लीव्स कट कर लेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे कपड़े को फोर फोल्ड में रख दिया, देखिए इस तरीके से। और हम जो है इसकी लेंथ ले लेते हैं। तो लेंथ हम यहाँ पे ट्वेंटी थ्री इंच रख रहे हैं, ट्वेंटी टू इंच हमारी स्लीव्स की लेंथ है, जिसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा रख रहे हैं आ, Silai के लिए। तो यहाँ पे और फिर एक्स्ट्रा हम जो है इसके अंदर दो इंच की पट्टी लगाने वाले हैं। तो ट्वेंटी थ्री इंच पे हम इसकी मार्किंग कर देंगे, थ्री इंच पे मार्क करेंगे और यहीं से हम शेप दे देंगे हमारी स्लीव्स का। और उसके बाद में जो सामने वाला हिस्सा रहेगा वो हम सीधा ही रखेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे स्लीव्स बिल्कुल ही स्ट्रेट रखनी है, शेप बिल्कुल भी नहीं रहेगा, सिर्फ हम यहाँ पे आर्म होल की गोलाई देंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे स्ट्रिप कट करेंगे जो हम स्लीव्स में आगे की तरफ लगाने वाले हैं। तो यहाँ पे हम जो है चौड़ाई इसकी 4.5 इंच रख रहे हैं। तो इस तरीके से हम जो है कई स्ट्रिप कट करके इसे बाद में जॉइंट करेंगे, क्योंकि हमारे पास फैब्रिक कम है। अगर आपके पास ज़्यादा फैब्रिक है तो सारी जो पट्टियाँ हैं वो आपकी एक साथ में लंबाई में कट हो जाएंगी। तो यहाँ पे हमें स्लीव्स के लिए और हमारे जो Abaya के फ्रंट ओपन के लिए भी कट कर लेनी है। तो सारी पट्टियाँ जो है वो हम एक साथ में ही कट करके अलग कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने सब स्ट्रिप को इस तरह कट किया है और फिर इसे हम बाद में एक एक करके जॉइंट करेंगे। देखिए इस तरीके से हमें जॉइंट करके लंबी स्ट्रिप हमारी तैयार कर लेनी है। बाद में इसे हम हाफ फोल्ड करेंगे और इसे स्लीव्स में देखिए किस तरीके से लगाना मैं आपको बताती हूँ। तो हमने जो ये स्लीव्स देखिए यहाँ पे कट की है, इसे हम इस तरीके से हाफ करेंगे और फिर देखिए फोल्ड करने के बाद में ये इस तरीके से लगेगी। तो हमारी जो लेंथ है स्लीव्स की वो टोटल 24 इंच आ जाएगी। तो सेम इसी तरीके से सब जॉइंट करके हम बाद में यूज़ करेंगे। इसके बाद में हमें जो है घेरा कट कर लेना नीचे का, जो हम प्लेट्स डालने वाले हैं, फ्रिल बनाने वाले हैं नीचे की तरफ। तो इसकी जो है पहले हम लंबाई ले लेते हैं। तो यहाँ पे जो है हम 24 इंच रख रहे हैं और फिर इसे हम यहाँ पे Silai लगाएंगे और बाद में नीचे भी हम Silai लगाएंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने जॉइंट लगाया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा कपड़ा और कम लग रहा था। तो हमारे जो अपर पार्ट की जो हमने कटिंग की थी तो उसमें से जो बचा था वो फैब्रिक मैंने यहाँ पे जॉइंट किया है ताकि हमारे जो घेरे की वो लंबाई है थोड़ी बढ़ जाए। इसके बाद में इसे हम यहाँ से सीधा कर देंगे और सबसे पहले जब हम आ, Silai स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे हम इसे पहले जॉइंट कर लेंगे। देखिए कपड़े की लंबाई आप देख सकते हैं बहुत ही कम है मेरे पास घेरे के लिए, तो इसमें हम जॉइंट करेंगे। तो टोटल मैंने यहाँ पे इसकी कटिंग की है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। उसके बाद में हम इसमें से बैक पार्ट अलग कर देंगे और फ्रंट वाला अलग रखेंगे, क्योंकि हमें जो है इसके अंदर अब फ्रंट ओपन की कटिंग करनी है। तो यहाँ पे हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव या फिर सेवन इंच पे आप मार्क कर सकते हैं। क्रॉस करेंगे इसे, इस तरह करने के बाद में इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए मैंने इसकी कटिंग की है। इसके बाद सामने से भी हम इसे कट करेंगे सेम उसी तरीके से जिस तरीके से मैंने आपको पेपर पे इसकी कटिंग बताई है उसी तरीके से हम कपड़े में भी कटिंग करेंगे। देखिए ये पार्ट हमने अलग कर दिया इसका। तो इसके बाद में सामने वाला जो हिस्सा रहेगा, ये जो हमने स्ट्रिप कट की है वो हम सामने हिस्से में लगाएंगे। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो इसे हम जॉइंट करके रख देंगे। तो चलिए हम स्लीव्स को लेते हैं। तो स्लीव्स को इस तरीके से हम खोल देंगे और जो हमने स्ट्रिप कट की थी वो हम आगे की तरफ लगाएंगे। तो किस तरह लगाना मैं आपको बताती हूँ। आपको यहाँ पे ये हमारा सीधा वाला हिस्सा है फैब्रिक का, यहीं पे हमें इस पट्टी को देखिए रखना है और एक Silai लगा देना है। तो Silai मैंने देखिए इस तरह लगा दी है। इसके बाद में इसे हम फोल्ड करेंगे, यानी इसे हम पीछे की तरफ करेंगे। कपड़े को देखिए इस तरीके से हमें पीछे की तरफ कर लेना है और फिर यहाँ पे हम बिल्कुल किनारे पर से इसके ऊपर एक Silai लगाएंगे। तो मैं आपको Silai लगा के बता देती हूँ तो किस तरीके से देखिए हमें Silai लगानी है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपको इसके ऊपर Silai लगानी होगी। तो मैंने देखिए यहाँ पे Silai लगा दी है। इसी तरीके से हम दोनों स्लीव्स हमारी रेडी कर देंगे। तो मैंने अपनी जो है वो दोनों स्लीव्स को रेडी कर दिया है। इतना करने के बाद में हम जो है वो शोल्डर जॉइंट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने बैक वाला हिस्सा रखा है और फ्रंट वाला हिस्सा रखा है। दोनों हिस्से को हम एक के ऊपर एक इस तरीके से रखेंगे और शोल्डर को हम शोल्डर से बिल्कुल बराबर करते हुए जॉइंट कर देंगे। तो यहाँ पे पहले हम इसे जॉइंट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए शोल्डर को भी जॉइंट कर दिया है। दोनों शोल्डर पहले हम जॉइंट करेंगे।
तो यहाँ पे जॉइंट करने के बाद में हमें जो है स्लीव्स को लगा देना है। तो देखिए पहले हम इसे इस तरह बराबर करेंगे। देखिए मैं आपको बताती हूँ, इसकी स्टिचिंग जो है वो बहुत ही ज़्यादा इजी है। कटिंग में थोड़ा सा आपको मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन कटिंग भी बहुत आसान है इसकी। तो यहाँ पे हम स्लीव्स को जॉइंट करेंगे दोनों तरफ से। देखिए इस तरह आपको रखना है, मैं आपको बताऊँगी जिस तरीके से। यहाँ पे इसे हम खोल देंगे और फिर स्लीव्स को हम देखिए इस तरीके से रखेंगे। देखिए ऐसा रखने के बाद में इसे हम पलट देंगे और यहाँ पे हम सेंटर से इसे लगाना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ पे दोनों स्लीव्स को हमारी जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको स्लीव्स को जॉइंट करके बताऊंगी। मैं दोनों स्लीव्स एक साथ में पहले जॉइंट कर लूँगी, फिर आपको बताती हूँ।
तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों स्लीव्स को जॉइंट कर लिया है। अब इतना करने के बाद में हमें जो है नीचे का जो घेरा है उसमें प्लेट्स डालनी है, लेकिन उससे पहले हम जो है या इस हिस्से में Silai लगाएंगे, यानी हमारा जो ये घेरे वाला हिस्सा है और हमारा ये जो बैक वाला हिस्सा है यहाँ पे हमें फ़ोल्ड करना होगा। देखिए इस तरीके से गैदर से हमें डालनी है, वो मैं आपको बाद में बताऊँगी किस तरीके से हम इसके अंदर प्लेट्स डालेंगे। पहले हम यहाँ पे एक बार सिंगल फोल्ड करेंगे और हमें जो है ऊपर की तरफ ही फोल्ड करना है, यानी अंदर की तरफ हम फोल्ड नहीं करेंगे। देखिए मैं बताती हूँ आपको, इस तरह हम टर्न करेंगे। देखिए ये सीधा वाला हिस्सा है हमारा, हमने यहाँ पे शोल्डर जॉइंट किया है, स्लीव्स लगा दी है। ये हिस्सा जो हमारा सीधा वाला है इसके ऊपर ही हम यहाँ पे उल्टा फोल्ड करके एक Silai लगाएंगे। और फिर हमारा जो ये प्लेट्स वाला ये कपड़ा है इसके अंदर हम जो है डबल फोल्ड करके एक Silai लगाएंगे। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे डबल Silai मैंने देखिए लगा दी है और उस पर मैंने Silai लगा दी है। अब उस Silai को छुपाते हुए जो है हम इस कपड़े को उसके ऊपर रख के प्लेट्स डालेंगे। उसके लिए पहले हम यहाँ पे हाफ फोल्ड करके निशान लगा लेते हैं। अगर हम इस तरीके से पहले निशान लगा लें उसके बाद में प्लेट्स डालें तो हमारी जो प्लेट्स है वो कम ज़्यादा बिल्कुल नहीं होंगी, वो सब इक्वल साइज़ की रहेंगी। तो पहले हम यहाँ पे इसे मार्क कर देंगे, जगह जगह पे हम यहाँ पे पिन लगा देंगे। आप चाहें तो एक साथ में सारी प्लेट्स डाल के भी इसमें जॉइंट कर सकते हैं, लेकिन आप अगर एक साथ में Abaya में इस तरीके से प्लेट्स डालते जाएंगे और साथ में जॉइंट भी करेंगे तो बहुत जल्दी आपका काम आसान हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए आपको प्लेट्स डालनी है। तो क्योंकि यहाँ पे फैब्रिक बहुत कम है आप देख सकते हैं, तो मैं यहाँ पे बहुत ही हल्का हल्का सा प्लेट्स डालूंगी। आप जो है ज़्यादा फैब्रिक लीजिए और खूब बड़ा आप प्लेट्स को खूब एक के ऊपर एक करके आप डालिए तो आपका जो ये घेरा है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगा। और प्लेट्स डालने के बाद में आप ज़रूर उसे प्रेस करिए ताकि वो लाइन बन जाए जिसकी वजह से वो खूबसूरत दिखाई देता है। तो यहाँ पे सेम सेम हम उतना ही गैप छोड़ते चले जाएंगे और एक एक प्लेट्स हम साथ में डालते चले जाएंगे। देखिए इस तरीके से मैंने बहुत ही हल्का हल्का ही प्लेट डाला है, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा बड़ी बड़ी इसके अंदर प्लेट्स डालूंगी तो ये फैब्रिक जो है वो कम पड़ जाएगा। तो बस इसके लिए मैंने देखिए यहाँ पे चार मीटर में इसे एडजस्ट किया है। तो यहाँ पे मैंने सारी प्लेट्स को डाल दिया, आप देख सकते हैं मैंने कितना कम कम यहाँ पे फोल्ड किया है, लेकिन आप ज़्यादा फैब्रिक लीजिए ताकि आपकी जो ये प्लेट्स है वो ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे। उसके बाद में इसे आप ज़रूर प्रेस करिए इस तरीके से ताकि इसके अंदर लाइन बन जाए। और आप यहाँ पे बैक साइड भी देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने यहाँ पे इसे लगाया है। तो इतना करने के बाद में जो फ्रंट वाला दो पार्ट है यहाँ पर भी हमें जो है फैब्रिक को लगा देना है। तो यहाँ पे मैंने फैब्रिक को भी जो है वो दो हिस्से में अलग से कट करके देखिए यहाँ पे रख दिया है। अब इसके अंदर भी हम जो है वो प्लेट्स को डाल के एडजस्ट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे प्लेट्स को डाल के डायरेक्ट इसके अंदर अटैच कर दिया है, आप देख सकते हैं मैंने सामने एक तरफ भी प्लेट्स को लगा दिया है। अब हम इसके अंदर फिटिंग की Silai लगाएंगे, बिल्कुल साइड से हम इसके अंदर Silai लगा देंगे। मैंने यहाँ पे एक एक इंच छोड़ा था तो यहाँ पे हम Silai लगाएंगे। तो मैंने देखिए इसके अंदर Silai भी लगा दी है, बिल्कुल सीधा मैंने इसमें रखा है, बिल्कुल भी शेप नहीं दिया है। अब लास्ट में हमें जो है इसके अंदर फ्रंट में ये पट्टी यूज़ करनी जो हमने जॉइंट करके रखी थी। तो इस स्ट्रिप को इस तरीके से पहले हाफ फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर जो है एक Silai लगा के हम पहले तैयार कर लेंगे।
और आप चाहें तो डायरेक्ट जो है इसके ऊपर प्रेस करके एक क्रीज़ बना सकते हैं। उसके बाद में हम इसे देखिए इस तरीके से लगाते चले जाएंगे और इसी तरीके से हम गोल घुमाते हुए चले जाएंगे, यानी पूरी पट्टी को हमें इस तरह घुमाते हुए लगा देना है। तो मैंने इस पट्टी को देखिए घुमाते हुए इसमें लगा दिया है। बहुत ही आसानी से ये पट्टी जो है वो लग जाती है। और मैंने देखिए इसमें जॉइंट लगाया तो आप देख सकते हैं जॉइंट भी आए, लेकिन आप सीधी पट्टी रखिए ज़्यादा फैब्रिक में तो आप में बिल्कुल भी जॉइंट नहीं आएगा। उसके बाद में इस कपड़े को हम अंदर की तरफ करेंगे। देखिए इस तरीके से जैसे हमने स्लीव्स में किया था सेम उसी तरीके से बिल्कुल साइड से हम इसके ऊपर भी Silai लगा देंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए Silai लगा दिया है और जहाँ पे हमारा नेक है यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कट भी लगाया है ताकि जो हमारा ये नेक वाला हिस्सा है वो अच्छे से बैठ जाए। और मैंने यहाँ पे फाइनल Silai जो है इसके ऊपर लगा दी है। अब क्या करेंगे हम लास्ट में यहाँ पे फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड करके हम इसके ऊपर Silai लगाएंगे। इस तरीके से हमें इसके ऊपर Silai लगा देना है। और लास्ट में हम यहाँ पे जो है वो प्रेस बटन लगा देंगे। आप चाहें तो इसमें बेल्ट बना के भी लगा सकते हैं। और यहाँ पे जो है हम सिंपल बटन यूज़ कर रहे हैं, जो हम नॉर्मली प्रेस बटन यूज़ करते हैं हमारी कमीज़ वगैरह के लिए। देखिए ये वाली बटन हम यहाँ पे स्लीव्स पर भी लगा देंगे। अगर आपको फिटिंग चाहिए तो यहाँ पर भी आप एक बटन लगा सकते हैं। उसके बाद में नेक जितना आपको ओपन रखना है उतना छोड़ते हुए आपको यहाँ पे ये बटन लगा देनी है। तो यहाँ पे हमारा Abaya देखिए बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहा है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है, लेकिन उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आपको अगर फिर भी कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर जवाब दूंगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने बिल्कुल लूज़ और ढीला ढाला सा Abaya बना के रेडी किया है। तो अगर आपको जो है वो फिटिंग का Abaya ऊपर से चाहिए तो आप जो है थोड़ा सा शेप दे सकते हैं, और घेरा अगर आपको थोड़ा और नीचे से रखना है तो वो भी आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा ही पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो में नए Abaya के साथ। जब तक के लिए दुआओं में याद रखिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।